जोइंट एक्टिव कमेटी के मार्गदर्शन में मानव यात्रा nagpur से सेवाग्राम होते हुए साबरमती अहमदाबाद गांधी आश्रम एवं सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रतिमा तक जाएगी, जो nagpur से 29 सितंबर से 2 अक्टूबर को सड़क मार्ग से गुजरात पहुंचेगी। जोइंट एक्टिव कमेटी श्री महात्मा गांधी एवं श्री सरदार पटेल के दिखाए गए रास्तों पर कार्य करने का शपथ लेने वाली है और भारत सरकार एवं सभी राज्य सरकार के साथ एवं सहयोग की अपेक्षा करके राष्ट्रहित में कार्य करने में सफल होने का प्रयास करेगी। जोइंट एक्टिव कमेटी के मानव यात्रा का उद्देश्य सिर्फ देश के जवान, किसान, मजदूर, ड्राइवर को मान सम्मान मिले जो रात दिन देश की सेवा में कार्य कर रहे हैं, राष्ट्र के हित में अग्रसर है, उन्हें न्याय मिले, ऐसा संबोधित करने में समर्थन की मांग करेगी। सुरक्षा, जान की रक्षा, सड़क हादसे को रोकना, भयमुक्त सफर तय करना, सड़क मार्ग से रोजगार को बचाना सभी प्रकार के मानव का फर्ज और कर्तव्य बनता है। जोइंट एक्टिव कमेटी के संस्थापक प्रहलाद अग्रवाल के मार्गदर्शन में यह मानव यात्रा का आयोजन किया गया है और सहयोगी संस्था भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा बीआरपीएस के संस्थापक अध्यक्ष नरेंद्र मिश्रा और शिवाजी वाहन चालक संचालक दिनेश अग्रवाल मानव यात्रा में मुख्य रूप से कार्य कर रहे हैं और सभी प्रकार के ट्रांसपोर्ट संगठन, ट्रक चालक, मालिक अपना साथ दे रहे हैं। साथ ही ज्यादा से ज्यादा ट्रांसपोर्ट इस मानव यात्रा में शामिल हो, ऐसा अनुरोध जोइंट एक्टिव कमेटी के संस्थापक प्रहलाद अग्रवाल, भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा बीआरपीएस के संस्थापक अध्यक्ष नरेंद्र मिश्रा ने किया है।
प्रहलाद अग्रवाल का सबको प्रणाम। मैं हिंदुस्तान को, भारत को एक बनाने के लिए ये मानव यात्रा निकाल रहा हूँ, जिसमें मेरी नज़र में तीन कम्युनिटी को भी तकलीफ है, किसान को, नौजवान को और ड्राइवर भाइयों को।
साथियों नमस्कार। आज के तारीख में जो हम लोगों ने ज्वाइंट एक्शन कमेटी के मार्गदर्शन में मानव यात्रा का एक शुभारंभ करने जा रहे हैं, गांधी आश्रम सेवाग्राम nagpur से लेकर और साबरमती आश्रम अहमदाबाद, जिसमें अपने सरदार वल्लभ भाई पटेल के स्टेचू तक ये यात्रा जाएगी।
नमस्कार, मैं दिनेश अग्रवाल, शिवाजी वाहन चालक संचालक की तरफ से आज ये 29 तारीख को हमारा एक यात्रा जो कि जोइंट एक्टिव कमेटी और भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा की तरफ से हम लोग मिलजुल के ये एक यात्रा निकाल रहे हैं, मानव यात्रा।
वाड़ी से INBCN NEWS के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।